प्रणाम बच्चों, आज सारी दुनिया, भारत इस कोरोना यानी Covid 19 से बहुत परेशान है। इस महामारी की कोई दवा नहीं है। ये भारतवासियों के लिए चुनौती भरा समय है। देश के लिए, समाज के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने देश की सुरक्षा के लिए हम सबकी ज़िम्मेदारी है कि हम खुद को एक सुरक्षा कवच में बांधे रखें, अपने आप के लिए एक सुरक्षा चक्र बना ले। और उसे कैसे बनाना है, हम इस कविता के माध्यम से सीखेंगे। कविता का शीर्षक है रोको कोरोना। इस कविता की लेखिका है श्रीमती Anuradha Gutti, हिंदी अध्यापिका, जिला परिषद उच्च पाठशाला, भूतपुर, जिला महबूबनगर, राज्य तेलंगाना। चलो अब हम कविता सीखेंगे। रोको कोरोना। शेक हैंड ना करना, सिर्फ प्रणाम ही करना, सदा मुस्कुराते रहना, हमारी संस्कृति बढ़ाना। शेक हैंड न करना, सिर्फ प्रणाम ही करना, सदा मुस्कुराते रहना, हमारी संस्कृति बढ़ाना। दो मिनट तक साबुन से हाथ धोना, हर दो घंटे में सैनिटाइज़र लगाना। दो मिनट तक साबुन से हाथ धोना, हर दो घंटे में सैनिटाइज़र लगाना। चेहरा, आंख, नाक ना छूना, साफ मास्क पहनना, मीटर दूरी में रहना, सोशल डिस्टेंस बनाना। चेहरा, आंख, नाक ना छूना, साफ मास्क पहनना, मीटर दूरी में रहना, सोशल डिस्टेंस बनाना।
खांसना, छींकना, थूकना पड़े तो टिश्यू का इस्तेमाल करना, उसे ढक्कनदार डिब्बे में ही डालना। शंका हो तो दस सात पाँच पर कॉल करना। खांसना, छींकना, थूकना पड़े तो टिश्यू का इस्तेमाल करना, उसे ढक्कनदार डिब्बे में डालना। शंका हो तो दस सात पाँच पर कॉल करना। रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाना, विटामिन सी ज़्यादा खाना, हर दिन योगा करना, खुद को तंदुरुस्त बनाना। रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाना, विटामिन सी ज़्यादा खाना, हर दिन योगा करना, खुद को तंदुरुस्त बनाना। लॉकडाउन निभाना, घर में ही रहना, स्वस्थ रहना, स्वच्छ रहना, देश को बचाना। रोको कोरोना। लॉकडाउन निभाना, घर में ही रहना, स्वस्थ रहना, स्वच्छ रहना, देश को बचाना, रोको कोरोना। कोरोना से लड़ने हमें रोग प्रतिरोधक शक्ति के लिए विटामिन सी लेना चाहिए। अब हम देखेंगे कि ये किस फल और सब्जी में ज़्यादा होता है। विटामिन सी वाली सब्जियाँ। फूल गोभी, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, चुकंदर, पालक, ब्रोकली, हरा धनिया, पुदीना, मटर, टमाटर, गाजर, आलू, विटामिन सी वाले फल।
अमरूद, तरबूज, संतरा, अंगूर, केला, खरबूजा, सेब, अनानास, नींबू, बेर, स्ट्रॉबेरी, कीवी, आंवला, पपीता। सी विटामिन वाले फल और सब्जियों के नाम लिखिए। आप जो अब तक देख चुके, जान चुके, उनमें से पाँच फल और पाँच सब्जी के नाम लिखिए। सी विटामिन वाले फल और सब्जियों के नाम। फलों के नाम। अमरूद, तरबूज, अंगूर, सेब, संतरा। सब्जी, पालक, टमाटर, गाजर, आलू, शिमला मिर्च। बच्चों, अब तक आप कोरोना को रोकने की सुरक्षा सूचनाएँ सीखे हैं। अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगी, साधारण से सवाल, और आपको उनके उत्तर देने हैं। इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न, हाथ किससे धोना चाहिए? दूसरा प्रश्न, शक्ति बढ़ाने के लिए आप क्या करोगे? तीसरा प्रश्न, हमें मास्क क्यों पहनना चाहिए? अब इनके उत्तर देखेंगे। पहला प्रश्न था, हाथ किससे धोना चाहिए? इस प्रश्न का उत्तर है, हाथ साबुन से धोना चाहिए, चाहे वो साबुन हो या लिक्विड साबुन हो। दूसरा प्रश्न, शक्ति बढ़ाने के लिए आप क्या करोगे? उत्तर, शक्ति बढ़ाने के लिए हम हर दिन योगा करेंगे। तीसरा प्रश्न, हमें मास्क क्यों पहनना चाहिए?
उत्तर, हमें कोरोना से सुरक्षित रहने के लिए मास्क पहनना चाहिए। कोरोना संबंधित अन्य जानकारी। आप रोज समाचार पत्र, टीवी चैनल्स, न्यूज़ सुन रहे हैं, देख रहे हैं। इस लॉकडाउन पीरियड में आप सब घर में हैं और ये सब अच्छी तरह सुन रहे हैं। तो हम उसे और एक बार स्मरण करेंगे। यहाँ पर मैं जोड़ी बनाइए कार्यकलाप दे रही हूँ और आप इसी में आपका प्रश्न और उत्तर है, उसे ढूंढकर आप जोड़ी बनाइए। पहला है, पहला प्रश्न है Covid 19 सुरक्षा ऐप। दूसरा, corona central helpline number. तीसरा, corona state helpline number. चौथा है कोरोना क्वारंटाइन पीरियड। पांचवा, पुलिस हेल्पलाइन नंबर। इनके जवाब सामने ढूंढिए। अ जोड़ नौ एक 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 दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छ। आ आरोग्य सेतु। ई एक शून्य शून्य। ई एक शून्य चार। उ चौदह दिन। अब इन इन्हीं में से आपको ढूंढकर जोड़ी बनाना है। चलो, पहला उत्तर है Covid 19 सुरक्षा ऐप आरोग्य सेतु। दूसरा कोरोना सेंट्रल हेल्पलाइन नंबर जो है अ नौ एक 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 दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः। तीसरा प्रश्न है कोरोना स्टेट हेल्पलाइन नंबर। हमारे तेलंगाना का स्टेट हेल्पलाइन नंबर है एक शून्य चार। चौथा है कोरोना क्वारंटाइन पीरियड, यानी क्वारंटाइन में कितने दिन रखते हैं, यह है चौदह दिन। जो प्रश्न है उ। पांचवा पुलिस हेल्पलाइन नंबर, इसका उत्तर ई एक शून्य शून्य। दूसरा कार्यकलाप, इन प्रश्नों के उत्तर हाँ या नहीं में दीजिए। कोरोना से सुरक्षित रहने के लिए घर में रहना चाहिए।
हमें रोड पर थूकना चाहिए। हमें शेक हैंड करना चाहिए। कोरोना हेल्पलाइन नंबर एक शून्य सात पाँच है। हमें एक दूसरे से एक मीटर दूर रहना चाहिए। अब इनके उत्तर देखेंगे आपके और मेरे कि कहाँ तक मिलते हैं। कोरोना से सुरक्षित रहने के लिए घर में रहना चाहिए। हाँ। हमें रोड पर थूकना चाहिए नहीं। इसके लिए टिश्यू पेपर का इस्तेमाल करना चाहिए और उसे ढक्कनदार डब्बे में डालना चाहिए। हमें शेक हैंड करना चाहिए नहीं। कोरोना हेल्पलाइन नंबर एक शून्य सात पाँच है। हाँ, ये है आपको टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर, सारे भी टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर से है, नंबर ही है और ये भी उसमें से एक है। हमें एक दूसरे से एक मीटर दूर रहना चाहिए। हाँ। बच्चों, आपके लिए और एक अच्छी बात, हमें कहा गया था कि खाने से पहले, शौच के बाद हाथ धो लेना चाहिए, लेकिन कोरोना जो संक्रामक रोग है ये छूने से ज़्यादा फैल रहा है, इसीलिए अब कहा गया कि हर एक चीज़ को छूने के बाद अपने हाथ ज़रूर धोने चाहिए, वो भी दो मिनट तक। और ये हाथ धोने का सही तरीका क्या है, ये हम इस वीडियो द्वारा आपको दिखा रहे हैं। सबसे पहले साफ पानी से हाथ को भिगो लें, फिर साबुन या लिक्विड साबुन से अच्छी झाग निकालें। हथेलियाँ, उंगलियों के बीच, अंगूठों पर, नाखूनों, नाखून के अंदर, हथेल कलाइयाँ। अच्छी तरह साबुन से झाग से रगड़े, फिर साफ पानी से धो ले। दो मिनट तक ये कार्य कर साफ टॉवल से पोंछ ले। धन्यवाद।